Welcome है सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज एक नए वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे, जिससे आज का जो टॉपिक है वो क्लास 10th का है। बोर्ड एग्ज़ाम 2021 के लिए एक टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन भी आते हैं बोर्ड के एग्ज़ाम में, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी आते हैं। तो मेरा टॉपिक है आज है त्रिकोणमिति, trigonometry. तो हम लोग आज इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। बहुत सारी ऐसे चीज़ें हैं जो हमारे NCERT के बुक में नहीं दी हुई हैं और आगे की बुकों में भी नहीं दिया हुआ है। तो इस टॉपिक को हम लोग थोड़ा कवर करेंगे, क्योंकि त्रिकोणमिति जो है वो बहुत ईजी चैप्टर है। बस इसमें फार्मूले का कुछ खेल होता है, फार्मूले का इसमें जादू होता है। कुछ फार्मूले हमको याद करना पड़ता है, कुछ कॉन्सेप्ट को समझना होता है। बच्चे क्या होता है, चूँकि बुकों में टोटली फार्मूला ना दे के कुछ फार्मूले दिया है, बट सवाल क्या होता है उसमें अदर दे देता है, तो दिक्कत होता है। बच्चे बहुत सारे मेरे पास रिक्वेस्ट आया था कि सर त्रिकोणमिति का एक वीडियो डाल दीजिए, क्योंकि मेरा एक सीरीज चलने वाला था, तो बहुत रिक्वेस्ट पे ये मतलब एक वीडियो बनाया जा रहा है त्रिकोणमिति का। मुझे आशा है कि आपको ये पसंद आएगा। तो चलते हैं, आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं त्रिकोणमिति। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंट्रोडक्शन है, तो इंट्रोडक्शन तो भाई त्रिकोणमिति है, trigonometry है, तो इसका हम लोग जान लेते हैं क्या होगा। इस त्रिकोणमिति दो शब्दों से मिलकर बना है, एक होता है त्रिकोण और दूसरा होता है मिति। तो त्रिकोण का अर्थ होता है तीन कोण वाली आकृति, अर्थात तीन कोण किसमें होते हैं, त्रिभुज में, ट्रायंगल में। फिर जो नेक्स्ट है मिति है, मिति का मतलब होता है मापना, यानी मेजर करना, यानी कोणों को जो मापने की जो पद्धति है वही हमारे क्या है, त्रिकोणमिति। तो इसका हम डेफिनेशन इजीली दे सकते हैं कि त्रिकोणमिति गणित की वह शाखा है जिसमें हम क्या करते हैं, त्रिभुज की भुजा में कोणों के माप करते हैं। मतलब जिसमें त्रिभुज के भुजाओं और कोणों की माप किया जाता है वही हमारा क्या कहलाता है, त्रिकोणमिति कहलाता है। तो ये जो देखिए मेनली जो इधर हमको पढ़ना है कि जो त्रिकोणमिति होता है वो जो राइट एंगल होता है उसी पे एक लागू होता है। राइट एंगल it mean होता है यानी जिस त्रिभुज में क्या हो, एक हमारा क्या हो, राइट एंगल हो, यानी समकोण हो, 90 अंश का कोण बने। जैसे यहाँ एक आकृति आपको दिखाई दे रहा है ABC है, इसमें एक एंगल क्या है 90 डिग्री के, तो ये 90 डिग्री के ही क्या होता है ट्रायंगल पे क्या होता है नियम लागू होगा। आगे हम बहुत सारे चीज़ों को पढ़ेंगे, जैसे त्रिकोण कोणों को मापने की कितनी पद्धतियां हैं, किसमें क्या क्या होता है, उसमें क्या क्या, जैसे ये भी हम समझेंगे कि एक अंश क्या होता है, यहाँ ये जी लिखा गया ये क्या है, एक के ऊपर सी लिखा गया वो क्या होता है, आगे हम लोग सब डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल ये सबको समझ में आ गया होगा कि त्रिकोणमिति क्या है, दो शब्दों से मिलकर बना है, तीन कोण वाली आकृति अर्थात त्रिभुज, और मिति का मतलब होता है मापना। यहाँ डेफिनेशन आपको दिया ही गया है कि जिसमें हम क्या करते हैं, किसी त्रिभुज की भुजाओं और कोणों की माप करते हैं, वही हमारी क्या होती है, त्रिकोणमिति होता है। तो देखिए कोणों को चूंकि इसमें मापना है, तो कोणों को मापने के लिए ये चूंकि NCERT के बुक में नहीं दिया हुआ है, बहुत पहले की जो बुकें चलती थी तो 9th वगैरह में ये चीज़ें देता था।
बट इसको हम सोचे हैं कि इसको आपको बता दिया जाए क्योंकि आगे भी काम आता है। और देखिए ये त्रिकोणमिति एक ऐसा चैप्टर है जो पूरे जब भी हाई स्कूल के बाद इंटर में जाएंगे तो ये आपके साथ नहीं छोड़ता है। बाकी तो थोड़ा चीज़ें बदल जाती हैं, बट त्रिकोणमिति आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसमें हाइट एंड डिस्टेंस का जो क्वेश्चन आता है वो बहुत बड़े बड़े एग्जाम में जो भी वो इंजीनियरिंग के एग्जाम देते हैं उसमें क्या होता है ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वो भी टॉपिक कवर किया जाएगा। त्रिकोणमिति का ये फर्स्ट वीडियो है, आगे वीडियो में बहुत सारे टॉपिक जितना हाई स्कूल का है सबको कवर करूंगा। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि कोणों की मापने की कितनी पद्धतियां हैं। तो देखिए कोणों को मापने के लिए तीन पद्धतियों का यूज किया जाता है सिस्टम का। देखिए षष्टिक पद्धति है, इसे कहा जाता है आंग्ल पद्धति या इंग्लिश सिस्टम कहा जाता है। फिर देखिए एक है सातिक, यहाँ थोड़ा छूट गया, सातिक पद्धति होता है अथवा फ्रांसीसी फ्रेंच सिस्टम होता है। फिर आपका होता है वृत्ति पद्धति। फिर देखिएगा इसमें क्या होता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं ये पहला वाला जो है षष्टिक पद्धति में क्या होता है। तो देखिए जो षष्टिक पद्धति होता है उसका मतलब होता है इस पद्धति में एक समकोण को क्या किया गया है 90 बराबर भागों में बांटा जाता है। यानी एक समकोण है, समकोण का मतलब 90 अंश के कोण को जब हम क्या करते हैं 90 बराबर समान भागों में क्या करते हैं बांटते हैं, तो वही जो हमारा एक भाग क्या कहलाता है, हमारा एक भाग को हम क्या करते हैं, प्रत्येक भाग को हम अंश कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं डिग्री। जैसे हम लोग ऐसे लिखा जाता है, एक अंश को लिखना है तो हम क्या लिखेंगे 1, इसके ऊपर क्या करेंगे पॉइंट कर देंगे, यानी एक अंश यानी 1 डिग्री। अब देखिएगा अब इसमें क्या करेंगे, अगर षष्ठी पद्धति क्या होता है, इस पद्धति में एक समकोण को 90 बराबर भागों में विभक्त किया जाता है, जिसमें से प्रत्येक भाग को एक अंश अथवा एक डिग्री कहते हैं। ये बताई दिए आपको। इसका प्रतीक जो होता है वो क्या होता है, ऐसे दिखाई, एक अंश को लिखना है तो ऐसे हम दिखा देंगे। फिर पुनः है कि जब एक अंश को 60 बराबर भागों में बांटा जाता है, जब एक अंश को 60 बराबर भागों में बांटा जाता है तो प्रत्येक भाग को क्या कहा जाता है, 1 मिनट। तो देखिए 1 मिनट का सिंबल ऐसे देखते हैं, 1 लिख देंगे, उसके ऊपर एक हम ऐसे कामा लगा देंगे तो 1 मिनट हो जाएगा। फिर देखिए अब क्या करेंगे, जब 1 मिनट को फिर 60 बराबर भागों में बांटते हैं तो प्रत्येक भाग को कहते हैं 1 सेकेंड। तो 1 सेकेंड लिखने के लिए हम क्या करेंगे, उस पर ऐसे डबल कामा दे देते हैं। तो देखिए यही हम लोग क्या करते हैं आजकल, यही मॉडर्न में यही चल रहा है, षष्ठी पद्धति या आंग्ल यानी इंग्लिश सिस्टम को ही हम लोग क्या करते हैं पढ़ते हैं। जो भी आप क्वेश्चन करते होंगे वो क्या करते होंगे, डिग्री में ही देखते होंगे। फिर देखिए हमारे यहाँ पर एक फार्मूला बन सकता है कि एक समकोण बराबर हमारा कितना हो गया 90 डिग्री। और देखिएगा एक अंश बराबर हमारा कितना हो गया 60 आपका मिनट हो जाएगा। और फिर देखिए 1 मिनट बराबर कितना हो जाएगा 60 सेकेंड। ये आप लोग जानते ही होंगे कि मतलब एक समकोण बराबर 90 अंश, एक अंश में कितना हो गया 60 मिनट, 60 मिनट, और 1 मिनट में क्या होता है 60 सेकेंड। फिर देखिएगा दूसरा जो होता है हमारा, दूसरा हम लोग का ये है सतिक। जो सतिक पद्धति यानी फ्रांसीसी पद्धति है, इसमें क्या होता है देखिए कह रहा है इस पद्धति में एक समकोण को क्या किया जाता है 100 बराबर भागों में। अभी हम लोग इसमें बांटे हैं, षष्ठी वाले में बांटे हैं 90 बराबर भागों में, इसमें बांटेंगे 100 बराबर भागों में। तो प्रत्येक भाग का नाम यह होता है ग्रेड कहा जाता है, यानी जब क्या करते हैं, एक समकोण को यानी 90 अंश कोण के 100 बराबर भागों में बांटते हैं तो प्रत्येक भाग को हम कहते हैं ग्रेड, तो उसी को लिखा जाता है। एक ग्रेड लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, एक के ऊपर हम पावर लिख देंगे, घात लिख देंगे जी, ये हमारा हो जाएगा एक ग्रेड। अब देखिए एक ग्रेड को क्या किया जाता है, जब 100 बराबर भागों में बांटा जाता है तो प्रत्येक भाग को हम कहते हैं, फिर वही चीज़ आ गया मिनट, यानी एक ग्रेड को कितने भागों में बांटना है, 100 बराबर भागों में जब बांटा जाता है तो हमारा एक क्या होता है, एक मिनट बनता है। वही चीज़ है कि यानी एक ग्रेड बराबर हो जाएगा, इसे हम ऐसे प्रदर्शित करेंगे। फिर देखिएगा कह रहा है जब एक मिनट को क्या किया जाता है, फिर 100 बराबर भागों में बांटा जाता है तो वही हमारा क्या बनता है, सेकंड। यानी सब कुछ वही ऊपर वाला ही सेम टू सेम वही कंडीशन है। यहाँ अंश के जगह पे तो आपका ग्रेड आ जाएगा, बट इसमें क्या जाता है ग्रेड में। तो ये पद्धतियाँ इस समय नहीं चलती हैं। फिर वृत्ति वाला भी क्या होता है, कुछ क्वेश्चन देता है बट ये चलता नहीं है। देखिए वृत्ति पद्धति में होता है, इस पद्धति में कोणों को मापने की इकाई क्या होती है, रेडियन होता है। रेडियन का नाम अधिकतर आप लोग सुने होंगे, रेडियन। इसको एक रेडियन को ऐसे दिखाया जाता है, एक, इसके ऊपर क्या होता है सी, यानी ये अंश वाला हो गया, ये ग्रेड हो गया और एक क्या हो गया रेडियन। और क्या किया जाता है, जो किसी वृत्त की त्रिज्या के बराबर लंबाई वाले चाप द्वारा उस वृत्त के केंद्र पर आंतरिक कोण का माप एक रेडियन होता है। इसको रेडियन, इसमें कोई विशेष आपको इसको पढ़ना नहीं है, बस समझ लेना है थोड़ा सा। यही इंग्लिश जो सिस्टम है वही हम लोग क्या करते हैं, पढ़ते हैं। फिर देखिए इसमें होता है कि जैसे रेडियन को, यानी रेडियन, देखिए एक रेडियन में आपका होता है 180 बटा पाई अंश, 180 बटा पाई अंश, 180 अंश बराबर क्या आपका क्या होता है, एक रेडियन होता है। एक क्या हो जाएगा आपका रेडियन। तो आपको ये क्लियर हो ही गया होगा कोणों की मापने की कितनी पद्धतियां हैं, तीन पद्धतियां हैं, षष्टिक पद्धति, सतिक पद्धति, वृत्ति पद्धति। और देखिएगा इसके बाद आपका आता है ये मेन, ये तो हो गया कुछ जनरल चीज़ें जो हमारे बुक में नहीं है। अब हमारे बुक में देखिए वो लिखा हुआ है त्रिकोणमिति एक परिचय या त्रिकोणमिति परिचय या त्रिकोणमिति का परिचय। फिर देखिए यहाँ से इसमें हमको क्या पढ़ना पड़ता है, अनुपातों को समझना होता है। तो देखिए अनुपातों को समझने के लिए जैसे हम लोग को बुक में ये पूरा नहीं दिया हुआ है, ये होता है साइन। तो साइन का जो पूरा नाम है यहाँ पे ये दिया गया SINE, इसको हम लोग 60 में लिखते हैं साइन थीटा। फिर देखिए जो कॉस हम लोग लिखते हैं, कॉस का होता है को साइन, को साइन। फिर देखिए टेन थीटा का होता है टेंजेंट होता है यहाँ पे, कॉसेक थीटा का कोसेंट होता है, फिर सेक का सेकेंट होता है, कोटेंजेंट होता है, आपका टेंजेंट भी बोला जाता है इसको। क्लियर है। फिर इसके बाद देखिए अब सबसे बड़ा चीज़ इसमें होता है ये समझना कि हमारा लंब कौन होता है, आधार क्या होता है और फिर देखिए कर्ण क्या होता है। जैसे कोई भी 90 डिग्री का कोण है आपके सामने, जैसे एक त्रिभुज हम बना दे रहे हैं, यहाँ पे ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। यही आपको समझना है, जो क्लास 10th के टॉपिक में मेन यही है, जो भी क्वेश्चन कराया गया है इसी से कराया जाएगा। फिर देखिए जैसे 90 डिग्री का एक कोण हो गया, अब हमको ये समझना है कि भाई इसमें कौन सा लंब होगा, कौन सा आधार होगा, कौन सा कर्ण होगा। तो देखिए जिस कोण के बारे में हमको पढ़ना है, जैसे मान लीजिए अगर हम इसको थीटा मान लें, यहाँ हो जाएगा हमारा थीटा। तो थीटा यदि यहाँ पे है तो इसके सामने की भुजा क्या होती है, मतलब जो इस कोण के बारे में हमको निकालना है। जैसे मान लीजिए आपको दे देता है कि साइन थीटा का मान निकालिए, तो इस कोण को आपको समझना है। कह दे साइन सी का मान बताइए, तो इस कोण को समझना है, ठीक है ना। जो कोण दिया रहता है उसके सामने की जो भुजा होती है वो क्या होती है, आपकी लंब होती है। ये थीटा के सामने भुजा लंब, और दूसरा सबसे बड़ी जो भुजा होती है यानी 90 डिग्री के जो सामने होती है वो आपकी क्या होती है, कर्ण होती है। तो ये आपका कर्ण हो जाएगा और ये आपका क्या बन जाएगा, आधार बन जाएगा। ठीक है, मेन जो गलतियां होता है इसी में होता है कि बच्चे क्या करते हैं, बच्चे ये करते हैं कि सोचते हैं कि नीचे वाला है तो नीचे वाला हमेशा क्या होता है, आधार होता है, और ऊपर वाला क्या होता है, लंब होता है। लेकिन ऐसा नहीं है, जो कोण दिया रहा है जिसके बारे में हमको निकालना हो वही हमारा क्या होता है, उसके सामने की भुजा लंब होती है। फिर अगर इसी हम फिगर को ऐसे बना दें, देखिएगा ए वी ये सी हो गया, तो देखिए 90 डिग्री, तो ये कर्ण हमेशा, कर्ण देखिए कर्ण नहीं बदलता है, लंब और आधार बदल सकता है, बट क्या होता है कर्ण कभी नहीं बदलता है। तो देखिए यहाँ पे अब इसको हम थीटा मान लेते हैं, इस कोण को सी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ देखिए ये क्या हो गया हमारा, अब यहाँ पे लंब हो गया और ये क्या हो गया, आधार हो गया। मेन हमको यही समझना है कि लंब कौन है, आधार कौन है। लंब बदल सकता है, आधार भी बदल सकता है, लेकिन कर्ण कभी बदलता नहीं है, क्योंकि 90 डिग्री के सामने का जो होता है भुजा वही हमारा क्या होता है, कर्ण होता है। फिर देखिए इसमें कुछ संबंध भी होता है, कुछ अनुपात होते हैं, कुछ रिलेशन होते हैं, तो उस रिलेशन को भी हम लोग क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। बने रहिए, थोड़ा इसको इरेज करते हैं हम। देखिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक को समझना बहुत ज़रूरी है। ये तो सिर्फ एक इंट्रोडक्शन है, अब इस चैप्टर वाइज जो अब त्रिकोणमिति उठाया गया है तो इसको चैप्टर वाइज पूरा जो भी NCERT का है, CBSE में जो भी है इसको सॉल्व कराया जाएगा। तो मेन कुछ चीज़ें था जो आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, तो इस चीज़ों को हमको समझना। अब देखिए अनुपात क्या होता है, कैसे हम अनुपात को निकालेंगे। तो देखिए आपके सामने एक आपको हम समकोण त्रिभुज बना दे रहे हैं, ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। अब देखिएगा हम इसको थीटा मानते हैं, ठीक है, हम इसको थीटा मानते हैं। तो देखिएगा पहला तो हमारा हो जाएगा साइन थीटा, फिर साइड में लिख रहे हैं वहाँ पे आपको पूरा उसका बता ही दिया गया है। देखिए साइन के बाद से क्या होता है कॉस थीटा, और ये होता है एक टेन थीटा। तो मेन यही है, मतलब इसको बोल सकते हैं सीधा वाला। और इसका अपोजिट भी होता है उल्टा वाला। देखिए साइन का उल्टा क्या होता है आपका, देखिए साइन का उल्टा होता है कॉसेक थीटा, कॉस का उल्टा आपका क्या हो जाएगा सेक थीटा, ठीक है, टेन थीटा का इनवर्स आपके क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा कॉट थीटा। मतलब तीन आपको याद रखने हैं और इसी का अपोजिट होता है। मतलब साइन थीटा का उल्टा कॉसेक थीटा, और कॉसेक का उल्टा क्या हो जाएगा, यानी इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आप, साइन थीटा बराबर हो जाएगा 1 बटा कॉसेक थीटा। फिर देखिए यहाँ पे कॉस थीटा को हम लोग लिख सकते हैं, कॉस थीटा बराबर हो सकता है 1 बटा सेक थीटा। टेन थीटा बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा बराबर हो जाएगा 1 बटा कॉट थीटा। और देखिएगा आपके बुक में एक फार्मूला, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसका यूज किया गया है चैप्टर को सॉल्व करने के लिए। देखिएगा एक और फार्मूला होता है आपका, टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा। और चूंकि कॉट इसका उल्टा होता है, अपोजिट होता है, तो कॉट क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बटा साइन थीटा। तो इस फार्मूले को हमको याद रखना है। देखिए इसमें कुछ रिलेशन बनाया गया है, इसमें रिलेशन ये बनाया गया है कि जैसे देखिएगा, अब मान लीजिए ये हमारा आधार हो गया, आधार हो गया, ये हमारा क्या हो गया, लंब हो गया, और ये हमारा क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। तो देखिए इसमें रिलेशन कैसे हम बनाएंगे, देखिएगा साइन थीटा बराबर आपका होता है, साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण। अब देखिए इसको याद करना बहुत ईजी है, अभी हम ट्रिक इसको बता रहे हैं, याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। साइन थीटा बराबर हो गया लंब बटा कर्ण। देखिए कॉस थीटा बराबर हो जाएगा आधार बटा कर्ण। फिर टेन थीटा, अब देखिए टेन थीटा लंब बटा आधार, लंब बटा आपका हो जाएगा आधार। अब इसी का सेम टू सेम इन्वर्स कर दीजिए, क्योंकि साइन थीटा का उल्टा होता है आपका कॉसेक थीटा, कॉस का उल्टा होता है सेक, टेन का होता है कॉट, इसका उल्टा कर दीजिए, साइन का लंब बटा कर्ण है, तो आप सोच ही सकते हैं कॉसेक थीटा का क्या हो जाएगा, कॉसेक थीटा का हो जाएगा कर्ण बटा लंब। देखिए इसको याद करने का एक फार्मूला होता है लाल बटा कक्का, लाल बटा कक्का, ये देखिए लाल बटा कक्का। पेपर में इससे नहीं लिखना, पेपर में साइन ये नहीं लिखना है साइन थीटा बराबर एल बटा के। पेपर में आपको ये याद करने के लिए एक ट्रिक है, ठीक है ना, ये ट्रिक है। तो देखिए एल से क्या हो जाएगा आपका लंब हो जाएगा, एस से आधार हो जाएगा, फिर एल से क्या हो जाएगा लंब हो जाएगा, के से कर्ण हो जाएगा, एस से आधार हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए तो इस पे हम लोग क्या करेंगे, कुछ उदाहरण के द्वारा इस चीज़ों को समझेंगे। जैसे देखिएगा यहाँ पे आपको यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन दे दे, और देखिएगा इसको करने से पहले एक हमको चीज़ समझना, चूँकि देखिएगा इसका मेन जो होता है पाइथागोरस प्रमेय। तो पाइथागोरस का प्रमेय क्या है कि भाई कर्ण का जो वर्ग होता है वो अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योगफल क्या होता है, बराबर। तो अन्य दो भुजाएं कुछ भी हो सकती है, कोई जरूरी नहीं कि आधार ही पहले हो। आधार का स्क्वायर प्लस आपका हो जाएगा लंब का स्क्वायर। फिर पक्षांतर करके दो और फार्मूले बना सकते हैं। आधार बराबर क्या हो जाएगा, कर्ण का स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा माइनस लंब। लेकिन बड़े वाले में से ही हमें क्या करना है, छोटे वाले को हमेशा घटाना है। जैसे देखिए कुछ क्वेश्चन को हम करते हैं, जैसे देखिए साइन दिया हुआ है, यदि साइन ए बराबर 9/25 है तो आप बताइए कॉस ए का मान बताइए, कॉस ए का मान बताइए। तो देखिए इसमें कुछ नहीं करना है, साइन थीटा बराबर आपको लिख लेना है कि साइन थीटा बराबर क्या होता है आपका लंब बटा कर्ण। और देखिएगा कॉस के लिए हमको क्या चाहिए, कॉस थीटा बराबर हमारा होता है, यहाँ फार्मूला देख सकते हैं कॉस थीटा, ये देखिए आधार बटा कर्ण, यानी आधार बटा क्या होता है कर्ण। तो देखिए कॉस थीटा का मान हम तभी निकाल पाएंगे जब हमको क्या पता हो आधार, क्योंकि हमारा कर्ण दिया है, देखिए कर्ण 25 है, लंब हमारा 9 है, तो हमको कर्ण चाहिए, कर्ण तो हमारे पास है, आधार चाहिए। तो आधार के लिए देखिए यहाँ से हम फार्मूला निकाल लेंगे, आधार बराबर हो जाएगा, देखिए स्क्वायर हटता है तो अंडर रूट लगता है, कर्ण ही लगता है, आधार बराबर क्या हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। तो कर्ण आपके पास कितना है देखिए 25 का स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा 9 का स्क्वायर। तो 25 का आप करेंगे तो आपका हो जाएगा 625, ये कितना हो जाएगा 91 हो जाएगा, 81 हो जाएगा। फिर इसमें से आप माइनस कर लीजिए तो 4 हो जाएगा, 4 और ये 5 आपके पास बचेगा 544। तो देखिए इसका वर्गमूल निकलता है तो निकालिए, अगर नहीं निकलता है तो कुछ काट पीट के क्या करेंगे वही छोड़ देंगे। यानी हम इसके जगह पे इसको काट के चाहें तो हम छोटा कर सकते हैं, इसको देख लीजिएगा। यानी करनी में यदि वर्गमूल निकलने वाला है तो निकालिए, नहीं तो वैसे क्या कीजिए छोड़ दीजिए। जैसे देखिए तो ये हमारे देखिए अब यहाँ लिखेंगे कॉस ए बराबर हो जाएगा आपका आधार बटा कर्ण। तो आधार देखिए आया है करणी में 544, अब बटा ये कर्ण कितना है आपका 25 है। तो इस मान को हम क्या करेंगे रख देंगे, हमारा क्या हो जाएगा वैल्यू आ जाएगा। इसको अभी निकालना पड़ेगा, इसको निकाल लीजिएगा। देखिए फिर से देखिए तो इस तरह से यदि एक हमको अनुपात पता है तो हम क्या कर सकते हैं अन्य पांचों अनुपातों को निकाल सकते हैं। हमारे क्वेश्चन में एग्जाम में देता है कि यदि साइन ए का मान 9/25 है, कुछ भी दे देगा, 1/3 है, 2/4 है, तो अन्य शेष पांचों अनुपात ज्ञात किए। तो पांचों अनुपात क्या है, यानी साइन का दिया हुआ है, तो आप क्या करिए पाइथागोरस प्रमेय से जो नहीं है आपको निकाल लीजिए, उसके बाद से क्या करना है उसमें फिल कर देना है। और एक चीज़ और देखिए, आपको अनुपात तो समझ में आ ही गया होगा, आगे बहुत सारे फार्मूला है, चूँकि मेन फार्मूला यही है, इसी की मदद से हम क्या करेंगे बहुत सारे क्वेश्चनों को हम हल करेंगे। देखिए एक चीज़ होता है इसमें कि साइन साइन ए बराबर नहीं होता है साइन गुणे ए के, क्योंकि अलग चीज़ है, यहाँ पे क्या है अलग, ये गुणे के क्या होता है बराबर नहीं होता। उसी प्रकार आपका ये हो सकता है, इसमें देखिए जैसे साइन स्क्वायर ए का मान साइन ये बराबर नहीं होगा साइन ए स्क्वायर के, ये अलग कंसेप्ट है। देखिए तो इसका मान अलग हो जाएगा, इसका मान क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा। यहाँ पे ऐसे आप समझ सकते हैं ये बराबर हो जाएगा साइन ए का होल स्क्वायर बराबर हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, ये दोनों आप क्या होंगे आपस में बराबर होंगे। तो ये देखिए कुछ मेन कंसेप्ट था, इसको जानना क्या है बहुत ज़रूरी है। तो जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगा इसमें जो चैप्टर आपका दिया गया है उसको सॉल्व कराया जाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. बंद करो।